हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। तो आज की इस video में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है और साथ ही ऐसी ट्रिक आपको पूरी यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलने वाली। जैसे कि आप किसी भी वाहन के, जैसे कि बाइक, Bus, Truck या Car या फिर अदर किसी वाहन के registration number से आप मालिक का Mobile number पता करना चाहते हैं, तो आज से कुछ दिन पहले मैंने जो वीडियो बनाई थी, जिस वेबसाइट से मैंने आपको बताया था कि registration number से मालिक का Mobile number कैसे पता कर सकते हैं, वो वेबसाइट अपडेट हो चुकी है। वहाँ से आप Mobile number पता नहीं कर सकते, वहाँ पर आप सिर्फ मालिक के Mobile number के पीछे के चार अंक पता कर सकते हैं। तो आज की इस video में जो आपको बताने वाला हूँ कि गाड़ी के registration number से मालिक का Mobile number कैसे पता कर सकते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और साथ ही इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। किसी भी गाड़ी के registration number से owner का Mobile number पता करने के लिए सबसे पहले हम किसी भी ब्राउज़र को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करेंगे परिवहन। टाइप करने के बाद हम सर्च करेंगे। सर्च करते ही आपके सामने पहले नंबर की वेबसाइट आ जाएगी, Parivahan dot G O V dot in. इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आप परिवहन विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। और इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर हम गाड़ी के registration number से owner का Mobile number पता करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मेन्यू बार में थ्री लाइन का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिल जाता है व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है सिलेक्ट स्टेट नेम, जो भी आपकी स्टेट है उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद थोड़ी देर वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है सिलेक्ट आरटीओ, जो भी आपकी आरटीओ ऑफिस है उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। आरटीओ ऑफिस सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर व्हीकल से रिलेटेड सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर ऊपर आपको थ्री लाइन का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत से ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको नीचे से दूसरे नंबर पर ऑप्शन जाएगा डाउनलोड डॉक्यूमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने दो ऑप्शन ओपन होकर आ जाते हैं। पहला ऑप्शन है प्रिंट फिटनेस सर्टिफिकेट और दूसरा ऑप्शन है आरसी प्रिंट। तो यहाँ पर आरसी प्रिंट पर क्लिक करेंगे। आरसी प्रिंट पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिल जाता है registration number. आप जिस भी वाहन के registration number से owner का Mobile number पता करना चाहते हैं वो registration number यहाँ पर टाइप करेंगे। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है चेस नंबर और इंजन नंबर। यहाँ पर चेस नंबर, इंजन नंबर पूरा टाइप करना है। अगर आपको उस वाहन का चेस नंबर और इंजन नंबर नहीं पता तो पता करने के लिए सबसे पहले हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करेंगे एम परिवहन।
टाइप करने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करते ही आपके सामने एप्लीकेशन आ जाएगा, इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे और इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है, इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद इसे स्किप करेंगे। यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट करेंगे। स्किप के बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने एम परिवहन का नोटिफिकेशन आ जाएगा। यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एप्लीकेशन का डैशबोर्ड कुछ इस तरीके का आ जाएगा। सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए ऊपर आपको थ्री लाइन का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ऊपर आपको साइन इन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने साइन इन का पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्टर्ड mobile number. अगर आपका इसमें पहले से ही अकाउंट बना हुआ है तो यहाँ पर mobile number टाइप करके लॉगिन कर लेंगे। और अगर आप इसमें नया अकाउंट बनाना चाहते हो तो नीचे आपको साइन अप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप नया अकाउंट बनाकर लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना mobile number टाइप करके इसमें लॉगिन कर लेता हूँ। Mobile number टाइप करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही जो भी आपने mobile number टाइप किया था उस पर छः अंक का ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप करेंगे। ओटीपी टाइप करने के बाद वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई पर क्लिक करते ही आप इस एप्लीकेशन में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ पर चेस नंबर और इंजन नंबर पता करना चाहते हैं तो ऊपर आपको ऑप्शन जाता है enter RC number to get details, इसमें वाहन का registration number टाइप करेंगे। Registration number टाइप करने के बाद साइड में आपको सर्च का बटन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एम परिवहन का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है, इसे ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो भी आपने registration number टाइप किया था उसकी सारी डिटेल्स आपके सामने निकल कर आ जाएगी। यहाँ पर चेस नंबर, इंजन नंबर नहीं आ रहा है तो उसे देखने के लिए add to dashboard for virtual RC पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं chassis number enter last four digit. यहाँ पर चेस नंबर और इंजन नंबर पता करने के लिए लास्ट के चार अंक टाइप करेंगे। तो उसे पता करने के लिए सबसे पहले हम फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने एक इंश्योरेंस का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप किसी की बाइक का registration number से उसके ऑनर का mobile number पता करना चाहते हैं तो बाइक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और अगर आप किसी भी फोर व्हीलर या फिर Truck Bus उसके registration number से ऑनर का mobile number पता करना चाहते हैं तो Car के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं बाइक के registration number से उसके ऑनर का mobile number पता करना चाहता हूँ तो बाइक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ।
क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एंटर और बाइक नंबर। आप जिस भी वाहन का चेस नंबर, इंजन नंबर पता करना चाहते थे उसका यहाँ पर registration number टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर व्यू क्यूट्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने फाइनेंस की बहुत सारी कंपनी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको किसी एक कंपनी को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट प्लान के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सिलेक्ट प्लान पर क्लिक करते ही यहाँ पर ऑनर का नाम देख सकते हैं और नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं इंजन नंबर और चेस नंबर। यहाँ पर लास्ट के पाँच अंक देखने को मिल जाते हैं। इसे कहीं नोट कर लेंगे या फिर इसे यहाँ से कॉपी कर लेंगे। नोट करने के बाद वापस हम एम पर वन एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। एम पर वन एप्लीकेशन पर आने के बाद जो भी आपने फ़ोनपे से चेस नंबर और इंजन नंबर के पीछे के पाँच अंक देखे थे उसके यहाँ पर लास्ट के चार अंक टाइप करेंगे। इंजन नंबर और चेस नंबर के लास्ट के चार अंक टाइप करने के बाद वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं go to dashboard to check your RC details. यहाँ पर आरसी की डिटेल्स को चेक करने के लिए ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आपने जिस भी वाहन का registration number टाइप किया था उसका नाम देखने को मिल जाता है, उसका पूरा एड्रेस देखने को मिल जाता है, इशू डेट देखने को मिल जाती है, वैलिड अप टू डेट देखने को मिल जाती है। अब चेस नंबर, इंजन नंबर पता करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर ओनर का नाम देख सकते हैं, क्यूआर कोड देख सकते हैं ऊपर। अब यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं चेस नंबर और इंजन नंबर जो यहाँ पर पूरा दिखा रहा है। अब इस चेस नंबर, इंजन नंबर को कहीं नोट कर लेंगे या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। नोट करने के बाद अब वापस हम उसी वेबसाइट पर चलेंगे। वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर सबसे पहले registration number टाइप करेंगे। Registration number टाइप करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन जाता है चेसिस नंबर। जो भी आपने एम पर वन एप्लीकेशन से पूरा चेस नंबर लिया था उसे यहाँ पर टाइप करेंगे। चेसिस नंबर टाइप करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन जाता है इंजन नंबर। जो भी आपने एम पर वन से इंजन नंबर को लिया था उसे यहाँ पर टाइप करेंगे। अब यहाँ पर सारी डिटेल्स को फिल करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन जाता है वेरीफाई डिटेल्स, इस पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई डिटेल्स पर क्लिक करते ही आप जिस भी वाहन के registration number से उसके मालिक का mobile number पता करना चाहते थे वो आपके सामने निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर mobile number देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी वाहन के registration number से उसके मालिक का mobile number पता कर सकते हैं और ऐसी ट्रिक आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं भी नहीं मिलेगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।